आप से शुरू करता हूँ चलिए क्या ये सही है कहना कि ये विनेश फोगाट और किसान क्योंकि आंदोलन वहाँ 200 दिन से चल रहा है हर्याना के चुनाव में बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी कर सकते हैं संजू मानक जी आजकल आपकी हर इंटर्व्यू वाइरल हो रही है और आप हमेशा कठिन प्रश्ण पूछते हैं और खासकर मुझे तो हमेशा आप एक के बाद एक गूगली फेकते हैं आपने पहला सवाल ही इतना जो कहते हैं ना ट्रिकी सवाल पूछा है पर मैं सीधा सीधा जवा सब्सक्रावत है अक्शन स्पीक लाउडर दैन वर्ड्स प्रूफ अफी पुडिंग इसंदी इटिंग जब से वह वापिस आई है भारत आप उनका व्यभार देखिए दिपंदर हुड़ा उन्हें लेने गए थे एरपोर्ट और उसके बाद हर्याना सरकार की चाहे उन्हो उस पर मैं बाद में आऊंगी पर मेरा सिर्फ एक कहना है आपने एक बहुत अच्छा आंकड़ा दिया हर्याना में लगभग 16-17 लाख किसान है अभी मुद्दे की बात ये है मानक जी कि पिछले कुछ सालों में सवा 3 लाख करोर से जादा की राशी मोधी सरकार में पी-म कि किसान के तहट सीधा सीधा किसानों के बैंक खातों में पहुंचाई है ये मेरा पहला बिंदू है मेरा दूसरा बिंदू ये है कि इस वक्त सारे आठ करोर से जादा किसान क्रेडिट कार्ड्स का लाख सीधा सीधा किसानों को मिल रहा है मेरा तीसरा बिंदू ये है कि चाहे आप धान देखे, गेहू, मसूर की दाल, मूम की दाल, तूर की दाल, जो MSP है, आज तक चुनाव का भाशन ही तो होगा, किशोर जी एक सेकेंड, अरे चुनाव की तो भाशन होगी, किशोर जी कैसी बात कर रहे हैं, चुनाव की तो भाशन होगी, कैसी बात कर रहे हैं, बोलि मानक जी, मोधी सरकार के खिलास किसानों की जो सबसे बड़ी मांग थी कि MSP पर प्रोक्योर्मेंट अधिक्तम से अधिक्तम होनी चाहिए. आप पिछले 9-10 सालों के आंक्रे निकालिए. चाहे धान हो, गेहू हो, तूर दान हो, ऑईसीड्स हो, कॉटन हो, पलसेज हो. पचाख प्रतिशत से ज़्यादा, कहीं कहीं 75 प्रतिशत से ज़्यादा मुनाफा किसानों को MSP के चलते हो रहा है. और यही कॉंग्रेस पाटी, जो MSP को लेकर हर्याना में दुहाई दे रही है, क्योंकि वहाँ BJP की सरकार है, आपको याद दिला दू. पांच साल तक राजस्थान में अशोग गैलोट की सरकार थी, हनुमानगड में, बाजरा की प्रोक्योर्मेंट को लेकर किसानों ने अं आते हुए लाठी चार्ज किया था, राजस्थान में आप लाठी चार्ज करते हो, तेलिंगना में आप किसानों को क्रॉप इंशोरंस के नाम पर लाठी चार्ज करते हो, करनातक में आपने किसानों को लाठी चार्ज किया, बारा सो से जादा किसानों में आत्म हत्या कर ली करनातक में सिदर अमेर के मुह में फेवी क唰 चिपक गया तेलिगिञा में रेवां त्रेडी से किसानों ने पूछा भ Arabic क्रॉप insurance के तहप हमको लाव कप विलेगा रेवां त्रेडी ने लाठियां बरसाई रेवां प्रेडी के मुह में तही जब गया और यही राहुल गांदी जो किसानों की दुआई देकर करते हैं मैं नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोलने आया हूँ वही जब आप तिलंगरा में लाठियां बरसाते हो किसान पर करनाटका में लाठियां बरसाते हो तब क्या है यह आपकी महबत का अप इंशौरंस प्रधान-मंत्री किसान बीमा-योजना के तहट आप यकीन मानिये मानक जी गैस कीजिए आज तक कितने किसानों को इसका लाग पहुंचा है 35 करोर से जादा इंशौरंस अप्लिकेशंस प्रोसेस हूई है प्रदावन मंत्री, किसान, बीमा, योजना के तरह, तो मेरा कहने का जो संचेथ है, जो मैं कहना चाहती हूँ, ताक पर यह यह है, कि किसानों को लाभ पहुंचाने में, मोधी सरकार बिल्कुल पीछे महीं हटी, और हर्याना की बात करें, तो याद करिये, चाहे वो डेली MMR, टी-एस मीरट कॉरिडर हो, इसका लाभ कही न कहीं हर्याना को भी पहुंचता है, गुरुग्राम मेट्रो रेल, फ्रम मिलेनियम सिथी, तु उद्द्योग विहार, इसका भी लाभ गुरुग्राम के पहुंच रहा है, जो अभी आलोग जी भी आगे,